ये देखिए गाइस, हमने आज बनाई है butterscotch ice cream caramel crunch के साथ, वो भी घर में। और ये बहुत आसान है और बहुत ही कम चीज़ों से हम इसको बनाएँगे। तो आप देख सकते हैं एकदम क्रीमी टेक्सचर है इसके अंदर, लेकिन हमने इसके अंदर ना ही क्रीम का यूज़ किया है, ना ही किसी मलाई का यूज़ किया है। फिर भी आप इसका क्रीमी टेक्सचर देख सकते हैं, सिर्फ दूध से बनाएँगे हमारे इसको। तो देखिए ये हमारी butter scotch ice cream कितनी क्रिमीक्रिमी और बाज़ार से भी ज़्यादा बेहतर इसका टेस्ट होता है गाइस। ज़रूर बनाकर देखिए। अगर वीडियो ज़रा सा ही पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए एक कढ़ाई। कढ़ाई को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है और उसमें हम डाल रहे हैं आधा कप चीनी, वन फोर्थ कप भी ले सकते हैं। और देखो इसको हमें ना बिना पानी डाले ही इसको हमें मेल्ट करना है, पानी बिल्कुल नहीं डालना गाइस। और इसको हमें इस तरह से मेल्ट करते जाना है। देखिए जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो उसका कलर अपने आप चेंज होने लगता है। तो ये देखिए इस तरह से ये मेल्ट होने लगेगी और लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी। तब हम इसमें डालेंगे काजू के टुकड़े। तो काजू के टुकड़े पहले से आप करके रख लीजिए ताकि ये कैरेमल क्रंच बनाने में आपको आसानी हो। तो देखिए जब इस तरह से ये पूरा लिक्विड फॉर्म में हो जाए, पूरी चीनी हमारी पिघल जाए, तब हम इसमें डालेंगे हमारे काजू के टुकड़े जिन्हें हमें पहले से ही करके रखना होता है। और देखिए इसको हमने डाल दिया है और अब इसको हम इसके अंदर अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा इसको चला लेंगे इसके अंदर और बस फटाफट से इसको गैस को बंद कर देंगे। अब ये रेडी है। और चलिए अब एक थाली यानी कि कोई भी प्लेट में आप ऑयल से ग्रीस कर लीजिए और फिर उसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। बहुत जल्दी करना गाइस, बहुत फटाफट करना इसे, क्योंकि ये ना बहुत जल्दी सेट होने लग जाता है। इसके लिए हम इसको फटाफट से इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और बस हल्का सा इसको उसी चम्मच से हम फैला लेंगे। बस ज़्यादा नहीं, पतला सा इसको हमें फैला लेना है। ये खुद ही सेट होने लग जाता है, इसलिए ये आपको बहुत ही जल्दी से करना है। और जब तक ये सेट होगा, ये आसानी से सेट हो जाता है, इसको फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब तक हम क्या करेंगे ना, उसी कढ़ाई को मैंने ले लिया है साफ़ करके और उसमें हम डालेंगे दूध। तो मैं इसमें टोटल दो कप दूध ले रही हूँ, यानी आधा लीटर मैंने पूरा दूध लिया है। अब इसके अंदर हमें ना क्या करना है, मैंने लिया है ये मार्केट वाला एक पाउच मिलता है बाज़ार में, आइसक्रीम पाउडर मिलता है, ये मैंने लिया है और इसी से आज मैं आपको आइसक्रीम बनाना बताऊंगी। या गाइस यकीन मानिए बहुत सिंपल तरीका है ये आइसक्रीम बनाने का, जिससे आपको इसमें ना कंडेंस मिल्क की ज़रूरत है, ना मिल्क पाउडर की ज़रूरत है, ना किसी और चीज़ों की ज़रूरत है, क्योंकि आइसक्रीम बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें लगती है अगर आपको बिल्कुल बाज़ार जैसी आइसक्रीम घर पर बनाना है तो।
अब देखिए उस पाउडर को हमें इसमें मिला लेना है दूध के अंदर और जब इस पाउडर को हम इसके अंदर डाल देते हैं ना तो चम्मच से लगातार चलाते रहिए ताकि इसमें कोई भी गुठली ना बने, लम्स ना बने। और जब आप इसको मिलाएंगे ना तब गैस के फ्लेम को कम कर दें और जब ये अच्छे से मिल जाएगा ना उसके बाद हमें गैस के फ्लेम को बढ़ा देना है ताकि ये जल्दी से इसमें एक उबाल आ जाए। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला दिया है। अब मैंने गैस के फ्लेम को बढ़ा दिया है। अब इसके उबलने तक हमें इंतज़ार करना है, लेकिन तब तक हमें चलाते ही रहना है क्योंकि ये बहुत जल्दी गाढ़ा होने लग जाता है। देखिए इसमें उबाल भी आ गया है और ये देखिए कितने अच्छे से ये गाढ़ा भी हो चुका है। और यकीन माने गाइस ज़्यादा इसको समय नहीं लगता है, बस पाँच से छः मिनट ही लगेंगे इसको करने में आपको। बहुत ज़्यादा इसमें आपको समय देने की ज़रूरत भी नहीं है और झटपट आप इस आइस्क्रीम को घर पर आसानी से बना लेंगे। ये देखिए अब इसको मैंने अच्छे से चलाते हुए इसको अच्छे से मैंने उबाल भी लिया है और अच्छे से ये गाढ़ा भी हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और साइड के किनारों से जो जो लग रही है ना मलाई, उसको आप इस तरह से छुड़ाते जाइए, उसको इसके अंदर मिलाते जाइए। और या इसको हम जब हम ठंडा करने के लिए रखेंगे ना तो इसमें जो मलाई जमती है ना ये वाली, ये इस तरह की मलाई ना जमे, इसलिए आपको इसमें बीच बीच में चलाते भी रहना है। तो ये इसको मैंने बंद कर दिया है, चलिए इसको हम ठंडा कर लेते हैं। और देखिए कुछ देर बाद ठंडा होने के बाद ये देख सकते हैं आप और भी ज़्यादा ये गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए इस तरह से। अब चलिए लेते हैं मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में हम इसको डाल देते हैं। ये बहुत आसान तरीका है, इसके लिए आपको घंटों तक इसको चलाने की ज़रूरत नहीं है, घंटों मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए फटाफट से इसको मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसको इस तरह से ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हैं इसका कलर भी एकदम लाइट सा हो गया है और इस इसमें हमें अदर कलर्स भी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत सिंपल तरीका है, बहुत आसान तरीका है गाइस, इसको एक बार ज़रूर बनाकर देखिए और देखिए कितना क्रीमी इसका टेक्सचर हो गया है। अब मैंने लिया है एक आइस्क्रीम जमाने के लिए इस तरह का कंटेनर। आप जिस भी बर्तन में, जिस भी इसमें, जिस भी मोल्ड में आप इसको जमाना चाहते हैं उसे ले लीजिए और इसको इसके अंदर ट्रांसफ़र कर दीजिए। तो देखिए ये आइस्क्रीम का ही डब्बा है, इसको मैंने इस, इस तरह से यूज़ किया है। चलिए इसमें डाल देते हैं और देखिए मैंने इसको डाल दिया है और सारे आइस्क्रीम को इसके अंदर डालने के बाद इसको कवर कर दीजिए। और अब इसे हमें दो से तीन घंटे के लिए फ्रीजर में, फ्रिज में नहीं, फ्रीजर के अंदर रखना है। चलिए इसे रख देते हैं। जब तक हमारी आइस्क्रीम सेट हो रही है तब तक हम क्या करेंगे ना, कैरेमल क्रंच बना लेंगे। तो देखिए ये कितने आसानी से निकल जाता है। जब ये अच्छे से सेट हो जाता है ना तो ये बहुत आसानी से निकल जाता है और ज़्यादा समय नहीं लगता है, दस से पंद्रह मिनट में ही ये सेट हो जाता है। अब देखिए इसको हम तोड़ लेते हैं इस तरह से। पहले इसको हम टुकड़ों में तोड़ लेंगे। गाइस आप ऐसे भी इसे खाएंगे ना ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। अगर बच्चे घर में हैं तो ये वैसे ही टॉफ़ी जैसा लगता है, बहुत जल्दी ये ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए आप क्या करेंगे ना, फटाफट से हम इसको जिप बैग में या किसी पन्नी में आप इसको डाल दीजिए। और इसका कैरेमल क्रंच बनाने के लिए हमें सहायता है बेलन की लेनी है।
तो बेलन से हम इसको इस तरह से क्रश करेंगे। आप इसे ना मिक्सी में बिल्कुल ना चलाएं। मिक्सी में अगर आप चलाएंगे ना तो ये बहुत बारीक सा हो जाएगा, यानी बहुत महीन पाउडर सा हो जाएगा। वैसा हमें नहीं चाहिए, हमें ये थोड़ा सा टुकड़ों में चाहिए। यानी ये क्रंच जब हम आइस्क्रीम में डालते हैं ना, तो ये जब हम आइस्क्रीम को खाते हैं तो मुंह में आते हैं ना, तो, तो ये है ना बहुत ही क्रंची क्रंची बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो देखिए मैंने इसे क्रश कर लिया है और आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमने इसे बना लिया ना। मार्केट में ऐसी आइस्क्रीम बहुत ही महंगी मिलती है, तो घर पे आप कितनी आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे बहुत जल्दी ही फ्रीजर से निकाल लिया है क्योंकि मुझे थोड़ा जल्दी थी और मैंने इसे निकाल दिया। तो देखिए पूरी तरह से जमी नहीं है, लेकिन हम इसे इस तरह निकाल करके और अब इसको हम मिक्सी में डालकर और इसको हमें पीस लेना है और एक बार इसको चला लेना है। तो देखिए मैं इसको मिक्सी में डाल देती हूँ और अब इसको हम फटाफट से ग्राइंड कर लेंगे। तो इससे ये ना ये और भी ज़्यादा क्रीमी हो जाएगी और इसमें ना हल्के से बबल्स आने लगते हैं गाइस, उसकी वजह से इसके अंदर जाली पड़ती है, जिसकी वजह से एकदम मार्केट वाला वो जो लुक होगा ना आपको दिखाई देगा। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा इसका जो क्वांटिटी है थोड़ी सी बढ़ भी गई है। चलिए अब इसको हम डाल देते हैं इसी डब्बे में फिर से। और इसको डालने के बाद है ना इसको अच्छे से आप इसको मिक्सी के जार में जितना भी लगा है ना सब आइस्क्रीम को ये पूरा इस बैटर को निकाल करके इसमें डाल दीजिए। और अब इसके अंदर हम वही क्रंच मिलाएंगे जिसे हमने तैयार करके रखा है। ये देखिए अब पहले हमें ना आइस्क्रीम के अंदर इसको मिलाना है, तो जितना आपको डालना है उस हिसाब से आप इसमें डालिए और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब इसको मिक्स करने के बाद अब इसको ऊपर से भी हम गार्निश करेंगे इसी क्रंच से, जिससे आप देख सकते हैं इसका लुक बिल्कुल आएगा मार्केट वाला और टेस्ट उससे भी ज़्यादा अच्छा आता है। अब इस बाकी के बचे हुए क्रंच को हम स्टोर कर लेंगे। अब देखिए इसे मैंने लिया है एक पॉलीथीन। पॉलीथीन हर किसी के घर में अवेलेबल है ही, तो इसको डब्बे के साइज़ से थोड़ा सा बड़ा काट कर लीजिए और इसके हाँ इसको हमें ना इस तरह आइस्क्रीम के ऊपर इस तरह से सेट कर लेना है। हाथों की सहायता से अच्छे से दबाते जाइए। आइस्क्रीम में अगर चिपक रही है तो चिपकने दीजिए और बस अच्छे से इसे सेट कर लीजिए। और फिर हम ढक्कन लगाकर अब इसे हमें रात भर के लिए फ्रिज में रख देना है। अगर आप रात भर नहीं रखना चाहते हैं तो छः से सात घंटे तो आपको इसको रखना ही है फ्रिज फ्रीजर के अंदर। और देखिए मैं आपको अगले दिन इसको दिखा रही हूँ। ये देखिए हमारी जो आइस्क्रीम है अच्छे से सेट हो चुकी है। इसको हम निकाल लेते हैं। जब हमारी आइस्क्रीम परफेक्ट सेट हो जाते हैं ना गाइस, तो ये देखिए ये पॉलीथीन भी कितने अच्छे से निकल गई है। और आप इसका लुक देखिए, look is this guys very nice, बिल्कुल मार्केट वाली जैसे। और देखिए मैंने इस तरह का चम्मच लिया है। हर किसी के घर में स्कोप तो अवेलेबल नहीं है, मेरे पास भी नहीं है, तो उसके लिए हम इसी चम्मच से निकालेंगे और इस चम्मच को हम डिप करेंगे गर्म पानी में। तो मैंने हल्का गर्म पानी कर लिया है, उसके अंदर डिप करके और फिर हम आइस्क्रीम को निकालेंगे। तो आप देखेंगे बिल्कुल मार्केट में जैसे आपको आइस्क्रीम के वो मिलते हैं ना गोले, बिल्कुल वैसे के वैसा ही ये निकलेगा। ये देखिए इसका टेक्सचर इस देख सकते हैं आप, बिल्कुल मार्केट जैसा ही आया है। और आप यकीन मानिए इसका जो टेस्ट है बहुत बहुत ही लाजवाब है। मैं, मुझे तो ये मार्केट से भी बहुत अच्छा लगा है। तो देख सकते हैं आपने, हमने इसे कितने आसानी से बना लिया है गाइस घर के अंदर। तो आप सिर्फ, आपको सिर्फ क्या चाहिए, दूध और वो मिक्सचर यानी कि आइस्क्रीम का पाउडर, और आप उसे किसी भी फ्लेवर में ला सकते हैं। हर फ्लेवर मार्केट में अवेलेबल है और चालीस से पचास रुपये में ये आसानी से मिल जाता है। तो देखिए पचास रुपये में हमारी कितनी बढ़िया आइस्क्रीम बन करके रेडी हुई है। ऊपर से थोड़ा सा वही कैरेमल क्रंच से सर्व कर लीजिए और आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन हमारी ये टेस्टी सी आइस्क्रीम बन करके रेडी हुई है। और देखिए मार्केट वाला और लुक देने के लिए मैंने इस तरह की जो मार्केट में मिलती है ना डिब्बियाँ, जिसे हम अक्सर लाते हैं घर में खाते हैं, तो हमारे घर में है ना हम लोग ये रख लेते हैं। तो देखिए उसमें भी मैंने इसको सर्व करके आपको दिखाया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसा ही इसका लुक आया है और बहुत स्वादिष्ट लगती है गाइस। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए ये कितना क्रीमी है, बहुत ज़्यादा क्रीमी है। हमने इसके अंदर क्रीम नहीं मिलाई है, फिर भी आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रिमीक्रिमी सा आया है। और इसी तरीके से बनाइए जिससे इसमें बर्फ़ भी बिल्कुल नहीं जमेगी, बिना बर्फ़ जमे हमारी आइस्क्रीम सेट होगी और आप इसे भी इंजॉय कर पाएंगे। तो ज़रूर बनाइएगा। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही आसान रेसिपी में अगली वीडियो में। तब तक के लिए।